हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Facebook page पर अगर आप Admin Add करना चाहते हैं तो कैसे आप Facebook page पर किसी को भी ऐड कर सकते हैं आप एज ए Admin. तो इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूं, बिना कुछ देरी के चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हो, जानते हैं how to add admin on Facebook page. तो दोस्तों इसके लिए आपको फेसबुक ओपन कर लेना है, फेसबुक आपका अपडेटेड होना चाहिए। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें। तो Facebook page पर Admin Add करने के लिए आपको फेसबुक ओपन कर लेना है, उसके बाद प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर पेज पे आपको चले जाना है, जिस भी पेज पे आपको Admin को चेंज करना है, Admin को ऐड करना है। तो यहाँ पर आपको स्विच कर लेना है पेज में। यहाँ पर मैंने Facebook page में स्विच कर लिया हूँ। अब यहाँ पर Facebook page मेरा ओपन हो गया है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप Admin को ऐड कर सकते हैं। किसी फ्रेंड को अगर आप अपने एज ए Admin Add करना चाहते हैं तो कैसे ऐड कर सकते हैं। देखिए Facebook page यहाँ पर मेरा ओपन हो गया है। ओपन होने के बाद आपको थ्री लाइंस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे जाओगे तो यहाँ पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिल रहा है। सेटिंग्स प्राइवेसी पे आपको क्लिक कर देना है और आपको अगेन सेटिंग्स पे क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने पे ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा और टॉप पे आपको पेज सेटिंग का जो ऑप्शन मिल रहा है उसे आपको क्लिक करना है और ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर नीचे जाना है आपको। नीचे जाओगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा न्यू पेज एक्सपीरियंस के अंडर पहला ऑप्शन पेज एक्सेस का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं पीपल विद फेसबुक एक्सेस अभी मेरा दिखा रहा है, मैं इसका ऑनर हूँ Facebook page का, इस पेज का। अगर आप ऐड करना चाहते हैं किसी और पर्सन को कि वो भी एक्सेस, उसको भी एक्सेस मिल जाए और वो, वो भी एक, अपने अकॉर्डिंग सेटअप करता रहे Facebook page पर कोई नया, तो क्या करना होगा आपको। देखिए पीपल विद टास्क एक्सेस, आप एक्सेस देना चाहते हैं किसी अपने फ्रेंड को या किसी अदर अकाउंट को, तो ऐड न्यू पे आपको क्लिक कर देना है। ऐड न्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको रीड करना होगा टास्क एक्सेस मीन्स, आपको यहाँ पर रीड कर लेना होगा। Any action you take as this page may be visible to anyone else who manage it. आप यहाँ पर रीड कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब आप जिसको ऐड करना चाहते हो उसको यहाँ पर सर्च कर लेना है। जैसे मैं अपने फ्रेंड को यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ तो मैं उसे सर्च कर लिया और यहाँ पर ऐड पे क्लिक कर दिया। जैसे आप क्लिक करते हो यहाँ पर ऐसा इंटरफेस आपको फिर से मिलेगा और यहाँ पर आ जाएगा कि आप मैनेज कर सकते हो। जैसे इनसाइड आप यहाँ से ऑन कर सकते हो, एड्स ऑन कर सकते हो, इस तरह जो भी आप एक्सेस देना चाहो यहाँ से ऑन कर सकते हो इसे। उसके बाद गेट एक्सेस पे आपको क्लिक कर देना है। गिव एक्सेस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपने फेसबुक का पासवर्ड आपको एंटर कर लेना है यहाँ पर।
दोस्तों पासवर्ड एंटर कर लेने के बाद आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। जैसे कंफर्म पे क्लिक करोगे, आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पर फ्रेंड ऐड हो चुका है। आपने जिसको ऐड किया हुआ है यहाँ पर ऐड हो चुका है। देख सकते हैं आप पीपल विद टास्क एक्सेस में देखिए यहाँ पर ऐड हो चुका है। इस तरह आप बहुत ही आसानी से किसी भी पर्सन को ऐड कर सकते हैं अपने Facebook Page पर। तो दोस्तों नोटिफिकेशन भी आ गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर make it easy for people manage you WhatsApp add on button. इस तरह आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाएगा कि आपने Facebook Page पे एक्सेस आपने दे दिया है। तो इस तरह Facebook Page पर आप किसी को भी Admin आप बना सकते हैं। उम्मीद है वीडियो मेरा बेहद पसंद आया होगा। ऐसे कंटेंट के लिए आप मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you so much दोस्तों।